दोस्तों आए हम रविल कपूर की पिछली फिल्म संजू और अब रिलीज होई ब्रह्मभास्त्र सीवा पार्ट वन का फोस्ट वीक का कॉंपेर करते हैं कोई जी फिल्म ने बॉक्स अफिस पर तहल कामा चाहे रखिये फोस्ट वीकेंड में वहीं अब को बता दे कि संजू फिल्म को सिर्फ हिंदी लैंग्वेज में रिलीज किया गया था 4000 स्क्रीन्स पर और ब्रह्मभास्त्र एक पैन इंडिया फिल्म में जिसे हिंदी तम्मिल तिल्गू कनाड़ा मल्यालम भासाओं में रिलीज किया गया है इंडिया में इसे 5000 स्क क्या compare कर रहे हैं कि कौन सी फिल्म ने हिंदी लैंग्वेज में सबसे संधार कमाई की है संजू फिल्म ने हिंदी से अपना box office collection ओपनिंग लिया 34 करोड 75 लाकी वहीं ब्रहंभास्त ने अपना ओपनिंग लिया हिंदी लैंग्वेज में फस्ट डे 32 करोड की यानि कि अभी भी संजू पहले आगे चल रहे हैं सेकेंड दे संजू का collection रहा 38 करोड 60 लाक ब्रहंभास्तर का सिर्फ 38 करोड थर्ड डे संडे को संजू का collection रहा 46 करोड 71 लाक हुआ हीं ब्रहंभास्तर का थर्ड डे का 41 करोड 2 लाक चोथे दिन सुमवार का collection रहा संजू का 25 करोड 35 लाक और ब ब्रम्भास्त्र का 11 करोड 7 लाग, 6 दिन का संजू का 18 करोड 90 लाग, ब्रम्भास्त्र का 9 करोड 8 लाग, 7 दिन वीकेंड के लास्ट दिन संजू का कलेक्शन 16 करोड 10 लाग और ब्रम्भास्त्र का हिंदी लैंग्वेज का 8 करोड, अगर 1 वीकेंड का हिंदी लैंग्वेज का स 244 करोड 18 लाग तो अभी भी संजू हिंदी लैंग्वेज में सबसे संदार कमाई करने वाली रविल कपूर की फिल्म है ब्रमभास्त्र फिल्म अभी अगर पूरे इंडिया का भी कलेक्शन कर दिया जाये तो संजू फिल्म ही आगे चल रहे है फोस्ट वीक में 202 करोड 91 इसके मिलाकर 172 करोड 70 लाग तो इंडिया में अभी भी संजू का क्रेज जादा है ब्रमभास्त्र से और अगर वर्ल्ड वाइड इसे स्क्रीनिंग मिला था इसी के वज़े से ब्रमभास्त फिल्म वर्ल्ड वाइड अब तक फॉस्ट वीकेंड में 310 करोड की कमाई कर लिय है नहीं तो इंडिया में अगर कोंपेर किए जाए तो संजू ही आगे चल रही है और अभी देखते हैं कि क्या कमाल कर पाती है तो फॉस्ट वीकेंड में अगर इंडिया के हिसाब से देखा जाए तो संजू इस बेस्ट फिल्म और ब्रमभास्त अभी भी सेकेंड नमबर पर है आपने कौन से फिल्म देखा है आपको कौन से अच्छा लगा हमें जरूर कमेंट करके बताइए और ऐसे ही अपडेट के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिए